गर्मियों के मौसम में दोस्तों डॉग्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हेयर फॉल की। वैसे तो किसी भी समय हो सकती है, लेकिन आजकल जो प्रश्न आप लोगों के आ रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं हेयर फॉल से रिलेटेड कि मेरे डॉग्स को, मेरे पप्पी को हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो गया है। तो भाई आज के इस वीडियो में एक ऐसा समाधान जिसमें घरेलू और मेडिसिन्स दोनों का मिक्सअप मैं आपको देने वाला हूं, जिसकी मदद से आप कैसा भी हेयर फॉल हो उसे दूर कर सकते हैं। देखिए नंबर वन बात होती है हेयर शेडिंग की। तो हेयर शेडिंग को आप पहचान लेना, जो मौसम परिवर्तन जब भी होता है हेयर शेडिंग होती है, तो सुबह के समय आप एक्स्ट्रा अलग जगह ले जा करके, जो जगह आपके जहां से अच्छी तरीके से क्लीनिंग आप कर सके बाद में, वहां ले जा करके एक बार अच्छी तरीके से अपने डॉग की कॉम कर दीजिए, कंघी कर दीजिए, वहां पर सारे बाल झड़ जाएंगे। तो हेयर शेडिंग अगर है तो इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं, क्योंकि वो तो नेचुरली है और होनी है। लेकिन अगर हेयर पैचेस बन रहे हैं या फिर मान लीजिए कहीं कहीं पर बहुत ही ज़्यादा हेयर्स निकल गए हैं, स्किन निकल गई है, तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए। देखिए जब भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो, फर्स्ट आप काम करें डिवॉर्मिंग का। भाई अगर आपने डिवॉर्मिंग नहीं करवाई है तो पहला काम आप डिवॉर्मिंग का ही कीजिए। और जो टेबलेट आपको दिख रही है इप्राज, जी हाँ, ये इप्राज जो टेबलेट है प्रेजिक्विंटल और आइवरमेक्टिन की बहुत ही अच्छी टेबलेट है। 10 किलो पर एक टेबलेट दी जाती है, लेकिन ध्यान रहे कोई भी मेडिसिन आप अपने नज़दीकी वेट की सलाह के बगैर मत दीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो डिवॉर्मिंग आप पहले कर दीजिए। अगर आपने डिवॉर्मिंग किए हुए एक महीना हो गया है तो आप पहला काम डिवॉर्मिंग का कीजिए। सेकंड जो वर्क आपको करना है डिवॉर्मिंग के बाद, एक विशेष मल्टीविटामिन। देखिए मल्टीविटामिन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो विशेष मल्टीविटामिन जो मैं आपको बता रहा हूं जिसका नाम है वीटा बेस्ट डर्म। जी हाँ, मैं किसी कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूं, जो मुझे अच्छा रिजल्ट लगा वो मैं आपको बता रहा हूं। वीटा बेस्ट डर्म आप यूज करवा सकते हैं। छोटे पप्पी हैं उनको दो से तीन एम एल दे दीजिए, बड़ों में पाँच से सात एम एल तक दी जा सकती है, बड़े डॉग्स में पर डे भी दी जा सकती है। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो बीडी भी कर सकते हैं, बीडी मतलब दिन में दो बार की जा सकती है। इसे आप कंटिन्यूसली देते रहें, ये बहुत ही शानदार रहेगी। अब आते हैं अपने मेन फॉर्मूले पर, जो आपको घर पे ही कर लेना है। क्या करना है भाई, बिल्कुल इजी मेथड रहेगा। पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप क्लीनिंग अपने डॉग की रेगुलरली चालू रखें। क्लीनिंग मतलब गंदगी में वो नहीं बैठना चाहिए, गंदा नहीं होना चाहिए। और सप्ताह में दो से तीन बार, यानी या तो अल्टरनेट डे कर लीजिए या कम से कम सप्ताह में दो बार तो आप गर्मी के मौसम में स्नान करवाएंगे ही करवाएंगे। लेकिन जो स्नान करवाना है वो कुछ इस तरीके से करवाना है कि पहले आप क्या करेंगे, स्नान करवाने से एक घंटा पहले आप उसे एक पर्टिकुलर जगह पे बैठा दीजिए और पूरे शरीर पर अच्छी तरीके से कोकोनट ऑयल, जी हाँ, नारियल का तेल लगा दीजिए, बढ़िया तरीके से पूरे शरीर पर नारियल का तेल लगा दीजिए, एक घंटे तक लगा रहने दीजिए और वहां आप नज़दीक में ही बैठा लीजिए, नोटिस करते रहें, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद उसे सीधा स्नान के लिए ले जाएं और अच्छा सा मेडिकेटेड शैम्पू, कोई भी मेडिकेटेड शैम्पू आपको मिल जाए वो यूज़ कर सकते हैं, जो हेयर फॉल के लिए बेस्ट हो वो यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी कंपनियों के मेडिकेटेड शैम्पू आते हैं, उससे आप फिर स्नान करवा दीजिए। और जो ही आप स्नान करवाते हैं, एक सॉफ्ट टॉवल से उसको दबा दबा करके अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से उसको आप सुखा लीजिए, गीला ज़्यादा देर तक मत रहने दीजिए। तो जब आप उसे अच्छे तरीके से सुखा लेंगे तो भाई पूरी की पूरी प्रॉब्लम मिट जाएगी। सुखाने के बाद भी आप अगर चाहें तो थोड़ा सा देखिए, पहले हमने ज़्यादा नारियल का तेल लगाया था तो हल्का नारियल का तेल आप लगा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कपड़े गंदे हो जाएंगे या कहीं बेड गंदा कर देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में अगर आप ना भी लगाएं तो चल जाएगा। तो गर्मी के मौसम में हेयर फॉल को आप इस तरीके से कंप्लीटली ठीक कर सकते हैं।